तो आज हमें स्टार्ट करने वाले हैं क्लास 9 चप्टर 13 एक्सराइस 13.8 का कॉश्चन नॉम्बर वन यह हमारी लास्ट एक्सराइज है पहले हम कॉश्चन पढ़ते हैं the find the volume of sphere whose radius is 7 cm and 0.63 meter हमें volume of sphere निकालना है the radius of sphere हमारी 7 cm हमें इसमें कुछ नहीं करना डायरेट हमें volume निकालना है तो volume of कि इस्वेर कि वॉल्यम इस्वेर कितना होता है फोर अपॉन थ्री पाई यार क्यूब फोर अपॉन थ्री पाई यार क्यूब पाई की वैल्यू हमें पता है 22 अपॉन 7 आर कितना हमारा 7 इंटू 7 इंटू 7 7 7 से 7 कट 4 इंटू 22 इंटू 7 इंटू 7 अपॉन थ्री ओक्या अब 22 इंटू 4 करेंगे तो 88 इंटू 49 अपॉन थ्री इसे हम सॉल करेंगे तो हमारा आप उसर आएका vine न है अपॉर इंटू अपॉन तो अपॉन 3 हम इसेarsi कर सकते हैं या फिर लिए से पर come भासे हम इसे यहां पर से छोड़ देता है links fraction में दिया हुआ है तो वहां से आप देखे लेए कि अब दूसरा पार्ट करते हैं दूसरे पार्ट में हमारे रेडियस ऑफ इस्वेर 0.63 मीटर है रेडियस कि आफ इस्वेर अजिजिक्स 0.63 मीटर तो इसमें भी वॉल्यूम में निकालना है वॉल्यूम आफ वॉल्यूम आफ इस्वेर ओके इतना होथा हमारा फॉर अपॉन थ्री पाई आर क्यूब ओके फॉर अपॉन थ्री पाई की वेल्यू हमारी 22 अपॉन सेवन इन्टो 0.63 इन्टो 0.63 इन्टो 0.63 बहुत लंबा हो जाए गया यह सेवन इन्जर 63 तो 0.9 3 से 0.3 ओके तो 88 इन्टो 0.3 इन्टो 0.63 इन्टो 0.63 इन्टो 0.63 इसे सॉल्फ करने पर हमारा आएगा 0.39 कि हम 0.63 का होल स्कॉयर करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 0.39 और 69 88 इन्टो 0.3 करेंगे तो हमारा आएगा 26.4 अगर हम इन्हें कॉल्टिप्लाइ करेंगे तो एप्रॉक्सिमेटली 1.04 मीटर क्यूब आएगा यहां पर और इसके आगे हम एप्रॉक्स लगा लेते हैं क्योंकि 04 में आ रहा है तो इस वैसे हमारी यह वीडियो एंड हुता है हमारा आगर वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें थैंक्स फर वाचिंग